एक खुशहाल राज्य में एक राजा और रानी रहा करते थे। सारी खुशियां होने के बावजूद वे दुखी थे, क्योंकि विवाह को वर्षों बीत जाने बाद भी उनकी कोई संतान नहीं थी। वे हर समय भगवान से प्रार्थना करते कि उन्हें संतान की प्राप्ति हो जाए। एक सुबह रानी राजमहल के सरोवर के किनारे हाथ जोड़कर सूर्य देवता से प्रार्थना कर रही थी कि तभी एक चमत्कार हुआ। सूर्य की उजली किरण सरोवर के किनारे रखे पत्थर पर पाड़ी डेढ़ी और वह पत्थर एक मेंढक में परिवर्तित हो गया। मेंढक ने भविष्यवाणी की कि एक वर्ष के भीतर रानी एक बच्ची को जन्म देगी और ठीक वैसा ही हुआ। एक वर्ष बाद रानी ने एक खूबसूरत बच्ची को जन्म दिया। उस बच्ची के मुख पर सूर्य की किरणों सी चमक थी। उसका नाम रोजामंड रखा गया। पुत्री के जन्म की खुशी में राजा रानी ने एक बहुत बड़ा जश्न आयोजित किया, जिसमें राज्य की पूरी प्रजा को बुलाया गया। राज्य के बाहरी छोर पर स्थित सुनहरे वन में तेरह परियां रहा करती थीं। राजा रानी ने उनमें से बारह परियों को तो जश्न में बुलाया, किंतु वे तेरहवीं परी को बुलाना भूल गए। जश्न के दिन पूरे राजमहल में उल्लास का वातावरण था। मधुर संगीत, नृत्य, रंगारंग कार्यक्रमों के साथ ही एक बड्ढे भोज का आयोजन किया गया था। नन्ही राजकुमारी रोजामंड सोने के पालने पर लेटी हुई थी। एक एक सभी मेहमान राजकुमारी के पास आकर उसे उपहार के साथ आशीर्वाद भी दे रहे थे। परियों ने भी रोजामंड को बेशकीमती उपहार दिए। उपहारों के साथ ही उन्होंने कई आशीर्वाद भी रोजामंड को दिए। किसी ने उसे सुंदरता का तो किसी ने दयालुता का आशीर्वाद दिया, किसी ने अपार धन का तो किसी ने सुंदर मन का आशीर्वाद दिया। यह सिलसिला ग्यारहवीं परी तक चला। बारहवीं परी के आशीर्वाद देने के पहले ही तेरहवीं परी वहां आ गई। वह जश्न में न बुलाए जाने के कारण बहुत क्रोधित थी। उसने रोजामंड को श्राप दे दिया कि अपने सोलहवें जन्मदिन के दिन उसे एक सुई चुभेगी और वह मर जाएगी। श्राप देकर तेरहवीं परी वहां से चली गई। जश्न में उपस्थित सभी लोग अवाक रह गए। राजा रानी बहुत दुखी थी। वे परियों से प्रार्थना करने लगे कि किसी तरह रोजामंड को दिए गए श्राप को समाप्त कर दें, किंतु यह संभव नहीं था। परियों ने बताया कि किसी भी श्राप को समाप्त नहीं किया जा सकता। यह सुनकर रानी विलाप करने लगी। बारहवीं परी का आशीर्वाद शेष था। रानी को विलाप करता देख वह बोली, तेरहवीं परी का श्राप समाप्त तो नहीं किया जा सकता, किंतु मैं अपने आशीर्वाद से उसे कम कर सकती हूं। उसने रोजामंड को आशीर्वाद दिया कि अपने सोलहवें जन्मदिन पर सुई चुभने पर वह मरेगी नहीं, बल्कि सौ वर्षों के लिए गहरी नींद में सो जाएगी। यह सुनकर राजा रानी का दुख कुछ कम अवश्य हुआ। उन्होंने बारहवीं परी को धन्यवाद दिया। राजा रानी की इच्छा रोजामंड का विवाह देखने की थी। वे परियों से बोले, आपने तेरहवीं परी का श्राप कम कर दिया। इस बात की हमें बेहद खुशी है, किंतु दुख यह है कि हम लोग रोजामंड का विवाह नहीं देख पाएंगे। जब सौ वर्षों के बाद वह सोकर उठेगी, तब तक हम मर चुके होंगे। तब बारहवीं परी बोली, जैसे ही रोजामंड सौ वर्षों के लिए सोएगी, राजा रानी सहित पूरी प्रजा भी सो जाएगी। रोजामंड के जागने पर ही सब जागेंगे और रोजामंड नींद से तब जागेगी जब एक सच्चा प्यार करने वाला राजकुमार उसे चूम लेगा। इसके बाद सभी परियां राजमहल से चली गई। परियों के जाने के बाद राजा रानी ने सेवकों से कहकर राजमहल के सारे चरखे और सुइयां नष्ट करवा दी। वे किसी भी सूरत में रोजामंड को दुष्ट परी के श्राप से बचाना चाहते थे। दिन बीतने लगे और रोजामंड बड्ढी होने लगी। वह बहुत सुंदर और दयालु होने के साथ ही बुद्धिमान भी थी। समस्त प्रजा उससे बहुत प्रेम करती थी। आखिरकार रोजामंड का सोलहवां जन्मदिन आ ही गया। राजा रानी ने इस अवसर को धूमधाम से मनाने के लिए शाम को एक बड़े जश्न और भोज का आयोजन किया था। किंतु वे चिंतित भी थे। उन्हें दुष्ट परी के श्राप के सच हो जाने की आशंका ने घेर रखा था, किंतु पूरा दिन बीत जाने के बाद भी कुछ नहीं हुआ। शाम को एक सेवक रानी के पिता का पत्र लेकर आया, जिसमें लिखा था कि रानी के पिता की तबीयत बहुत खराब है। राजा रानी तुरंत रानी के पिता से मिलने के लिए निकल पड़े। राजमहल से जाने से पहले उन्होंने अपनी विश्वासपात्र दासी डायना को हिदायत दी कि वह रोजामंड का ख्याल रखे और उसे राजमहल से बाहर जाने न दे। डायना ने भी उन्हें आश्वासन दिया कि वह रोजामंड को कुछ नहीं होने देगी। राजा रानी के जाने के बाद डायना साय की तरह रोजामंड के साथ रही, लेकिन जब वह भोजन बनाने में व्यस्त हुई तो रोजामंड छुपकर बगीचे में आ गई और वहां पक्षियों के साथ खेलने लगी। खेलते खेलते उसे एक फूल पर बैठी सुनहरी तितली नजर आई। उसे पकड़ने जैसे ही रोजामंड ने हाथ बढ़ाया, वह उड़ गई। रोजामंड उसके पीछे भागने लगी। उड़ते उड़ते तितली एक मीनार के सामने पहुंच गई। वह एक पुरानी मीनार थी और बहुत ऊंची थी। रोजामंड के मीनार के सामने पहुंचने पर तितली मीनार के भीतर चली गई। रोजामंड भी तितली के पीछे मीनार में चली गई। मीनार में गोलाकार सीढ़ियां बनी हुई थी। रोजामंड तितली के पीछे जाते हुए सीढ़ियां चढ़ने लगी। तितली उड़ते उड़ते मीनार के सबसे ऊपरी मंजिल पर पहुंच गई और उसके पीछे रोजामंड भी। मीनार के उस हिस्से पर एक छोटा सा कमरा था। तितली के पीछे रोजामंड उस कमरे में चली गई। वहां एक बूढ़ी औरत चरखा चला रही थी। रोजामंड ने कभी चरखा नहीं देखा था। वह आश्चर्य से उसे देखने लगी। बूढ़ी औरत ने जब सिर उठाकर रोजामंड को देखा तो रोजामंड ने पूछा, आप ये क्या कर रही हैं? मैं इस चरखे से सूत काट रही हूं। क्या तुम भी सूत काटना चाहोगी? बूढ़ी औरत ने उत्तर दिया। रोजामंड ने कभी चरखा नहीं देखा था, इसलिए उसका मन सूत काटने को मचल उठा। वह चरखे के पास बैठ गई और चरखा चलाने लगी। बूढ़ी औरत उसे देखकर कुटिलता से मुस्कुराने लगी। वह बूढ़ी औरत और कोई नहीं, बल्कि दुष्ट तेरहवीं परी थी। रोजामंड चरखा चलाते हुए बहुत खुश थी, लेकिन अचानक ही एक नुकीली सुई उसकी उंगली में आ घुसी और वह गिर पड़ी। गिरने के साथ ही वह गहरी नींद में सो गई। दुष्ट तेरहवीं परी का श्राप पूरा हो चुका था। वह हंसते हुए वहां से चली गई। इधर राजा रानी जब वापस लौटे तो रोजामंड को महल में न पाकर चिंतित हो उठे। डायना भी उन्हें कुछ बता नहीं पाई। राजा ने सैनिकों को रोजामंड को ढूंढने के लिए भेजा। वे स्वयं भी उसे ढूंढने लगा। पूरा महल तलाशा गया, किंतु रोजामंड नहीं मिली। खोजते खोजते सैनिकों के साथ राजा रानी मीनार में पहुंचे। वहां ऊपरी मंजिल के कमरे में उन्होंने रोजामंड को सोते हुए पाया। पास ही चरखा भी रखा हुआ था। वे समझ गए कि दुष्ट परी के श्राप ने अपना काम कर दिया है। रानी दुख के मारे विलाप करने लगी। तब राजा ने उसे समझाया कि हमें रोजामंड को लेकर महल चलना चाहिए, क्योंकि कुछ ही देर में हम सब भी सो जाएंगे। रोजामंड को राजमहल ले जाया गया और उसे तैयार कर मखमली बिछौने वाले एक बिस्तर पर लिटा दिया गया। सोती हुई रोजामंड बहुत ही सुंदर लग रही थी। कुछ ही देर में राजा रानी, दरबारी और राज्य की पूरी प्रजा सो गई। काला बादल राज्य के ऊपर छा गया और पूरा राज्य अंधेरे में डूब गया। समय बीतने के साथ राज्य के चारों ओर कंटीली झाड़ियां उग गईं और राज्य उसके पीछे छुप गया। अब वह राज्य बस किस्से कहानियों में रह गया था। वहां की सोई हुई राजकुमारी के किस्से दूर दूर तक सुनाए जाते थे। राजकुमारी को देखने की आस में कई राजकुमार उस राज्य में जाने का प्रयास करते, किंतु कंटीली झाड़ी को पार नहीं कर पाते। कई घायल होकर वापस लौट आते तो कई उनमें फंसकर मर जाते। राजकुमारों की मौत की खबर फैलने के बाद सबने वहां जाना छोड़ दिया। ऐसे ही सौ वर्ष बीत गए। एक दिन ईवान नामक राजकुमार ने सोई हुई राजकुमारी की कहानी सुनी। कहानी सुनकर वह उसे चाहने लगा। उसने तय किया कि वह उसे एक बार देखने अवश्य जाएगा और उसे नींद से जगाने का प्रयास करेगा। खतरे को देखते हुए सबने उसे वहां जाने से मना किया, किंतु वह नहीं माना और रोजामंड की खोज में निकल पड़ा।
कई दिनों की लंबी यात्रा के बाद वह कंटीली झाड़ियों के पीछे छुपे उस राज्य के पास पहुंच गया जहां रोजामंड सोई हुई थी। जिस दिन वह वहां पहुंचा तब तक रोजामंड को सोए सौ वर्ष पूरे हो चुके थे। राजकुमार इवान ने कंटीली झाड़ियों को किसी तरह अपनी तलवार से काटकर पार किया और राज्य में घुस गया। राज्य के अंदर जाने पर उसने देखा कि पूरी प्रजा सोई हुई है। वह राजमहल के पास पहुंचा तो दरबानों को भी सोता हुआ पाया।
महल के अंदर प्रवेश कर वह राज दरबार में पहुंचा। वहां राजा रानी सहित सारे दरबारी सो रहे थे। महल में घूमता हुआ वह अंततः उस कक्ष में पहुंच गया जहां रोजामंड सोई हुई थी। सोई हुई राजकुमारी रोजामंड को देखकर राजकुमार का उसके प्रति प्रेम और बढ़ गया। वह रोजामंड के पास गया और उसके हाथों को अपने हाथ में लेकर चूम लिया। जैसे ही उसके रोजामंड को चूमा, दुष्ट परी का श्राप समाप्त हो गया और रोजामंड नींद की नींद टूट गई। आंखें खोलते ही उसने एक सुंदर राजकुमार को अपने सामने पाया। वह जान गई कि यही वो सच्चा प्रेम करने वाला राजकुमार है जिसने उसे सौ वर्षों की गहरी नींद से जगाया है। राजकुमार ने रोजामंड को बताया कि वह उससे प्रेम करता है और उसे विवाह करना चाहता है। रोजामंड ने उसका यह विवाह प्रस्ताव खुशी खुशी स्वीकार कर लिया। दोनों उस कमरे से निकलकर राज दरबार पहुंचे तो देखा कि राजा रानी और सभी दरबारी भी नींद से जाग चुके हैं। सबने रोजामंड और राजकुमार इवान का स्वागत किया। रोजामंड ने राजा रानी को राजकुमार से मिलवाया। राजा रानी राजकुमार से मिलकर बहुत खुश हुए। राजकुमार ने उनसे रोजामंड का हाथ मांगा और राजा रानी ने खुशी खुशी रोजामंड का हाथ राजकुमार इवान के हाथ में दे दिया। राजमहल के ऊपर छाए काले बादल हट गए और वहां सूर्य फिर से चमकने लगा। सबने मिलकर सूर्य देवता की प्रार्थना की और उन्हें धन्यवाद दिया। उसी दिन रोजामंड और राजकुमार का विवाह कर दिया गया। जब रोजामंड और राजकुमार का विवाह हुआ तो सूर्य से आग का एक गोला निकला और दूर जंगल में बनी एक झोपड़ी पर जा गिरा। वह झोपड़ी दुष्ट तेरहवीं परी की थी। झोपड़ी के साथ वह भी जलकर मर गई। रोजामंड और राजकुमार ईवान खुशी खुशी रहने लगे।